हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप भी ms excel यूज़ करते हो और आप इसमें जो रोज़ हैं उसको कॉलम बनाना चाहते हो और जो कॉलम है उनको रोज़ में कन्वर्ट करना चाहते हो तो कैसे करते हैं, आइए जानते हैं। सिंपल तरीका है। यहाँ पे सबसे पहले आपको फाइल ले लेनी है। तो ये है हमारी अटेंडेंस फाइल है, तो हम इसको Row To Column करेंगे और Column To Row करेंगे। सबसे पहले आपको फाइल को सिलेक्ट कर लेना है ऐसे करके, तो हमने कर लिया है। फिर आपको यहाँ पे कॉपी मिल जाएगा, आप कॉपी कर सकते हैं, वरना आप राइट क्लिक करके भी कॉपी कर सकते हैं और शॉर्टकट की होती है कंट्रोल सी। फिर आपको ब्लैंक जगह पे आना है, जैसे कि यहाँ पे, और आपको यहाँ पे माउस से राइट क्लिक करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा पेस्ट स्पेशल, इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा नीचे की तरफ ट्रांसपोज, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें और ओके कर लीजिए। और देख सकते हैं आप कि ये हो चुका है और ऐसा आप इसको यूज़ कर सकते हैं और आपका जो फाइल है वो Row To Column और Column To Row हो जाएगी। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर कोई सवाल है कमेंट करना मत भूलिएगा।